नमस्कार जन उत्राखन में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ प्रभाद सबसे पहले नजर हेडलाइन्स पर सियम पुषकर सिंधामी का एक चमूली दौरा भगवान बद्री विशाल के किये दर्शन दीर थी आत्रियों से की मुलाकाद भरानी सैंड में का रशाला को किया समुधित पूरकेंद्रिय मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक का राजस्थान दौरा जैपुर में बोले नवोदित लेखकों के लिए श्वेश्च स्थान बनेगा लेखक गाउं श्वेश्चितम रचनाकार की प्रतिका करेंगे प्रचार केदानात उप्चुनाव करन प्रवासी उत्रा खंडिकों को साधने में जुटी वीजेपी दिली चंडीगर खरियाना का महिंद्र भटने किया दौरा कॉंग्रेस विधायक प्रितम सिंग का चात्र निता बवी पवार पर गंभीर आरूप कहा उर्जा विफाक के ही एक नॉन टेकनिकल अधिकारी से साधगांट सरकार से की जांच की मांग और जिला उपभुकता फोरम के सदस्यों और चेर्मेन की तैनाथी का मामला हाई कोट ने लिए सुत्य संग्जान सचिव से पूछा सवाल क्या चार के लावा अनने जिलों में भी होगी नियुकती मुख्यमत्री पुषकर सिंग धामी ने आज बद्रिनात धाम में पूर आर्चना की और भगवान बद्रिविशाल के दर्शन कर देश प्रदेश की सुख सम्रिधी और खुशाली के लिए प्रात्ना की इससे पहले उन्होंने मौझूद तीर्थ यात्यों से मुलाकात की और उनकी यात्रा के बारे में जाना इस दोरान सियम धामी ने मीडिया से कहा कि पिछले दो तीन साथ से शद्धालों की संख्या लगातार बढ़ी है आने वाले समय में यात्यों की संख्या में रिकॉर्ड व्रिधी होगी मही सीम धामी ने तीर्थ पुरोहितों व्यापार मंडल होटल एसोसियेशन के पताधिकारियों से बी के टी सी कारेले में मुलाकात कर उनकी समस्याइं सुनी और उनके निदान का आश्च्वासंदिया अच्छी यात्रा हुई है और यात्रा चुकि अब कपार्ट बंद होने चार दिन का समय सेस है लेकिन अभी भी पूरी तरह से घवार मंत्री विसाल के दर्सन करने के लिए सर्दालों का सर्दालों बहुत बड़ी संख्या में यहां पर रहें अच्छी तरह से लिए हमारे कभान मंत्री आदमी मोड़ी दी के सधान मंत्री बनने के लाद चाहिए वो बाबा किरार की आत्रा हुए यहां पर भब मिर्मार और दिब मिर्मार हुआ है बरानी सेंड में राजस्तरीय ग्रामिन उद्यमिता विकास कारेशाला हुई मुख्य मंत्री पुशकर सिंग धामी ने कहा कि सरकार ने दोजार पच्चीस तक डेड़ लाक महिलाओं को लखपती दीदी बनाने के लक्ष पर काम कर रहा है विश्व ग्रिश मकालीन राजधानी में इस कारेशाला कायोजन होना अपने आप में एती खास्तिक अफसर है सरकार कारेशाला में पराप्त सुझावों पर गंभीरता से अमल करते हुए ग्रामिन उद्यमियों के सामने आने वाली सभी समस्याओं का समाधान निकालेगी मुख्यमंद्री ने का कि सरकार पहले ही दिन से सरली करण समाधान और निस्तारण के मंतर पर चल रगी है इसके सकारात्मक परिणाम अब नज़र आने लगे है पिश्ट थीन साल के दौरान स्वरोजगार के क्षेतर में कई काम हुए है किसी भी काम की शुरुआत में कठिनाई तो आती ही है लेकिन अब महिराएं और युवा स्वरोजगार के क्षेतर में उलेकनी ये काम करने लगे है उत्राखन राज़ में पहाड़ों से हो रहे पलायन को रोकने के लिए मुख्यमंत्री पुसकर सिंधामी की अधिक्ष्टा में विधान परिसर भरानी सेंड में पलायन निवारन आयोक की एहम बैठक हुई इसमें पलायन के प्रमुक कारणों पर चर्चा के साथ ही इसके निवारन के लिए बुनियादी जरूरतों को पूरा करने पर मन्थन किया गया मुख्यमंत्री पुसकर सिंधामी ने कहा कि राज़ सरकार पलायन की समस्या को लेकर गंभीर है और इसे रोकने के लिए कई योजनाओं पर काम कर रही है राज़ सरकार ग्रामिन क्षेतरों में रोज़गार और आधार भूत धांचे के विकास के लिए लगातार काम कर रखी है शिक्षा और स्वास्ते सिवाओं को सुद्रिड किया जा रहा है स्थानी अस्तर पर सामुदाएक विकास कारेकरमों के माद्यम से भी युवाओं को सुरूजगार से जोड़ने का काम किया जा रहा है मुख्य मंत्री पुशकर सिंग धामी ने विधान सबाभवन भराणी सेंड में उत्तराखंट में सख्त भू कानून के समंद में बैठा करी भू खानून के लिए बनाई गई समयती और अन्यप पूर वो चाधिकारियों और बुधी जीवियों के साथ भू खानून के ड्राफ्ट पर चर्चा की गई इस अफसर पर मुख्य मंत्री ने कहा कि राज़ सरकार भू खानून को लेकर अत्यंत गंभीर है उन्होंने कहा कि प्रदेश में रागू होने वाले भू खानून को जन भावनाओं के अनुरूप बनाए जाने की दिशा में काम किया जा रहा है मुख्य मंत्री ने कहा कि इस चर्चा के दौरान बहुत से अच्छे सुझाव आए हैं जिरें भू खानून में शामिल किया जाएगा उन्हों का कि एज़ियम और तहसीरदार स्थर पर भी भू खानून को लेकर जनता से सुझाव लिये जाएंगे जिनमें से अच्छे सुझावों को इसमें शामिल किया जाएगा देरादून के पास नवोदित लेखकों के लिए भी एक स्ट्रेश्ट हिस्थान बनेगा लेखक गाउं हालगी में अक्टूबर के महीने में तीन दिवसी महुस्ब में देखी एक जलक की बात करें तो ये काफी महत पूर्ण है ये कहना है पूर्वे केंद्रिय मंत्री रमेश पोखरियाल निश्चंक का जैपूर दोरे पर आयद निश्चंक ने कहा कि देरादून के पास ये लेखक गाउं बसाया क्या है यहाँ अब सभी भाषाओं के विचारक चिन तक मंत्र कर सकेंगे निश्चंक ने कहा कि लेखक गाउं के परिवार में स्ट्रेश्टितम रचनाकार की प्रती आने पर उसका प्रसार किया जाएगा नवुदित लेखकों के लिए भी एक स्ट्रेश्ट स्थान बनेगा लेखक गाउं सभी भाषाओं के लिए जो लोग हैं सिर्ण प्रता ही जो लेखक है विचार के चिंदा के वो सभी उसस्थान पर आतके और अपनी रचना धर्मिता को आगे बना सकेंगे तीन प्रकार को ने हमाले को जो लेखकांगे ऐसे स्रेश्ट अकम देखकर जिन्होंने देश को पहुत कुछ दिया अपनी रचना धर्मिता से पर जीवन समझे करने बाद को जीवन के सिखों के प्रथम गुरू गुरू नानक देव जी के पांसो पच्पनवे प्रकाश्पर्व के अफसर पर डुईवाला में भविन नगर कीर्तन का आयोजन हुआ इसमें हजारों की संख्या में श्रधालवों ने हिस्सा लिया नगर कीर्तन प्रेम नगर इस्थ गुरू द्वारे से शुरू होकर डोईवाला चौक पहुंचा इसमें पंजाब से आई गत्तका पार्टी ने गत्तके का प्रदर्शन क सहसोर वीर्था का परिचदिया नगर कीर्तन में कैबिनेट मंत्री प्रेम चंद अगरवाल डोईवाला विधायक ब्रिजभूशन गयरोला भाजपनेता और एसपी सिंग सहित प्यापारियों ने बढ़चल कर हिस्सा लिया डोईवाला में जगह जगह नगर कीर्तन में प्रमुक्त में आपको कहना चाहूंगा पूरी तिना से देवी शक्ति की तरफ वो लीन हो गए दो दिन पहले देरादून की सड़कों पर समान काम समान वेतन को लेकर सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करहे उपनल के बीस हजार से ज्यादा कर्मचारियों को विपक्ष का भी साथ मिल रहा है उतराखन कांग्रेस के वरेशन निता और प्रदेश उपाद्यक्ष सूर्यकांत धस्माना ने उपनल कर्मचारियों के मामले में धामी सरकार पर जम कर हमला बोला उन्होंने एक प्रेस वारता करते हुए कहा कि राज़ सरकार कोट के आदेशों की अवहिलना कर उपनल कर्मचारी का हख मार रही है और जब ये कर्मचारी सड़कों पर उतर कर सरकार के खिलाफ प्रदेशन करते हैं तो मुख्य सचे वाकर इन कर्मचारी को आश्वासन देते हैं कि जल्द ही उनकी मांगों पर विचार किया जाएगा और सरकार कर्मचारी के नियमति करन और वेतन को लेकर फैसला लेना तो दूर बलकि हाई कोट के फैसले पर सुप्रीम कोट में पुनर विचार याचिका दाखिल कर देती है इससे साफ है कि राज़ सरकार कर्मचारी के साथ ना इनसाफी कर रही है सरकार ने पीट में छुरा घुपने का काम किया एक तरफ आप वारता के लिए निमंतिरित कर रहे हैं और दूसरी तरफ आप सुप्रीम कोट में रिवियू पेटिशन में जा रहे हैं जानी कि आप एक तरफ हमें कह रहे हैं कह रहे हैं आप अंदोलन निस्तेकित कर दो करमचारी ने आपकी बात मान ली और आप रिवियू पेटिशन में चले गए तो ये विश्वास घात है इसके खिलाफ हम कॉंग्रेस पार्टी प्रदेश अद्यश करण महारा के नित्वत में डेलिगेशन पार्टी का मा महीम राज़िपाल से समय मांग रहा है 19 या 20 तारीकों जब भी समय मिलेगा हमारा डेलिगेशन राज़िपाल कहा जाएगा उपनल करमचारी आंदोलन का जो भी फैसला करेंगे कांग्रेस पार्टी पूरी तरीके से उपनल करमचारीों के साथ खड़ी होगी उनके साथ लाम बंदों करके आंदोलन करेगी हमारी मांग है कि जो हाई कोट का निने उसको इंप्लिमेंट किया जाए हरिद्वार रूड की विकास प्राधी करने ने अवैद कालोनियों पर फिर पीला पंजा चलाया है एक साथ तीन अलग अलग जगह पर बनी अवैद कालोनियों पर बुल्डोजर चला HRDA के सेंग तो सचेवार्शी शमिश्क्रा के निर्देश पर अपर अभियंता नीरजभट ने अपनी टीम के साथ मिलकर कारवाई की अवैद कालोनियों पर बुल्डोजर की कारवाई से हरकंप मच गया विफाग के बुल्डोजर ने अवैद कालोनियों की सडकें उखार डाली HRDA के VC अंशुल सिंग के अवैद कालोनियों को दो टूक रही हरदवार जिले में किसी भी तरह का अवैद निर्मान नहीं होगा राम नगर में सैमलेटन फीड संस्था जवारा पहल की गई आज राजकी इंटर कॉलेज धेला और राजकी उच्चितर माथमिक विद्याले पटरानी को साड़े चार सो से ज़्यादा बच्चों को जूते वित्रित किये गए इस संस्था के बारे में जानकारी देते हुए अमेरिका से आई हुए संस्था के वरिष्ट पताधेकारी डगलस ने बताया कि इस संस्था का उद्देश अपने आवे अनूटा है इसकी इस्तापना नाइजिरिया के अंतराश्ट्री ये बासकेर बार खिलाड़ी मैनी ओहनमे और उनकी पतनी ट्रेसी ने की मैनी ओहनमे का जन्म नाइजिरिया के एक बहुत ही गरी परिवार में हुआ और नौ साल की उम्र में उनका पहली बार एक प्रत्योगी ताजीतने के बाद उन्हें जूते की पहली जूड़ी मिली इस पहली जूते की जूड़ी से उन्हें भविश्य के लिए आशा और प्रेड़न अम्री भविश्य में और प्रगति करवे अमेरिका पहुँचे जहां उन्होंने बास्केट बॉल में अंतराश्ट्री ये पहचान बनाई इनकी संस्था दुनिया के सौ से ज्यादा देशों के एक करोड से ज्यादा बच्चों को अब तक जूते पहना चुकी है आज धेला और पटरानी के साड़े चार सो से अधिक स्कूली बच्चों को जूते परदान किये गए है यह मूलतो हो अमेरिका की संस्था है एक स्वयम्शेवी संस्था है और जाने मने नाइजीरिया के विश्विक्यात बॉस्केट बॉल खिलाडी ओमिन हिने के द्वारा इसको बनाया गया बच्पन मैं जब वो बहुत गरीप परिवार से थे उनके पास पहनने को जूते नहीं थे तो एक स्वयम्शेवी संस्था ने उनको जूती दिये और उनका जीवन बदल गया हुवे हर साल बच्चो को जूते प्रदान करते हैं और अब तक उंकी संस्ता एक करोड से अधिक बच्चो को पिछले दस वर्सों मैं ये जूते पहना चुकी है He went to visit, or his mommy sent him to sell refreshments in the park on a Saturday and he looked in the park and he saw all these children all around this one man who had one pair of shoes and a basketball and the man and the man he went up to him says what's going on what are all these people for he says there's a competition फिलाल एक छोटे से बेक के लिए रुखेंगे बने रखिये जन टीवी पार जन उत्राखन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है रुदरुपूर में सोशल मीडिया पर हार्श फाइरिंग का एक वीडियो वाइरल हो रहा है कुछ दिनों पहले भी एक महिला द्वारा हार्श फाइरिंग किये जाने का एक मामला सामने आया था इसमें पुलिस में मुगतमा दर्ज कर जाँच शूरू कर दी थी अब एक बार फिर से एक नया वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है वीडियो दीपावली वाले दिन का बताया जा रहा है वीडियो को पुलिस ने संग्यान में लेते हुए जाँच शूरू कर दी है जानकारी के मताविक सोशल मीडिया पर एक महिला की वीडियो वाइरल हो रही है वीडियो में महिला हार्श फारिन्ग करते हुए नजर आ रही है पोलिस ने वाइरल वीडियो को संग्यान में लेते हुए जात शुरू कर दिखे जो भी इसमें उचित कारवाई विवेक कारवाई होगी वो की जाएगी सुमार की देरात राजधानी देरादून के थाना केंट क्षेतर में हुए भीशन सड़क हाथसे में छे लोगों की मौद ने सिस्टम और सुरक्षा पर कई सवाल खड़ी कर दिये हैं क्योंकि जिस जगह ये हाथसा हुआ उस जगह प्रशासन द्वारा लगाया गया सी सी टीवी कैमरा काम नहीं कर रहा था रात खरीब एक से दो बजे के बीच सड़क पर तेज रफ्तार कार दोड़ रही थी जो कई चौराहों से निकली लेकिन किसी भी जगह पुलिस ने कार को रोकने की कोशिश नहीं कि इस मामले में कॉंग्रेस ने सरकार और पुलिस प्रशासन पर गंभीर आरोप लगाये हैं कॉंग्रेस सुपाध्यक्ष सूर्यकांत धस्माना ने कहा कि सरकार भले ही लाक दावे करे लेकिन पुलिस की कार प्रणाली पर कई सवाल खड़े होते हैं खुलियां चल रहा था घटना होने के बाद जिंद्गियां छे जवान जिनका पूरा भविष्य उनका परिवार खड़म हो गया आप समझे कि परिवार में छे सिराग बुझ गए उसके बाद आप आप चापे मार रहे हैं शहर के अंदर जिस पकार से क्लब कल्चर शुरूआ है लात को लेट नाइट पाट्री चल रही है शराब चल रही है जगा जगा दस-दस कदम में विदेशी मद्रिया की दुकाने सरकार ने खुला दिये कदम कदम पर अंगरेजी सराब के ठेक है सरयाम सड़कों में गाड़ी खड़ी करके सराबी पी जा रही है शहर के अंदर तमाम विवस्ता चरमराई हुई है सरकार को जागना चाहिए पुलिस को जागना चाहिए जिस दिन एक्सिडेट होता है चार उदम सिंग नगर जिले के किच्छा में किसानों ने चीनी मिल को जल्द चालू करने की मांग करते हुए मांग पूरी नहीं होने पर धरना प्रदर्शन की चेतावनी दी पूरी दर्जार राज्य मंत्री डॉक्टर गनेश उपाधिया के नित्रितव में तमाम किसान किच्छा चीनी मिल पहुँचे किसानों ने चीनी मिल कार्याले पर नार्यबाजी करते हुए किच्छा चीनी मिल चालू नहीं होने से किसानों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है किसानों का कहना था कि खेत में खड़ी गन्ने की फसल खराब हो रही है और गन्ने की कटाई ना होने से समय पर धान की बवाई भी नहीं हो पा रही है था कि हम 20 से प्रादम मर करेंगे हमने ना अमने किसान की बबसं बारीश के बज़े से किसान का नुक्सान तो अलगुआ धान का पैसे भी किसान क्या करेंगा वाई बद्री नाथ धाम के कपाट 17 अवमर को रात 9 बचकर 7 मिनट पर शीत काल के लिए बंद हो जाएंगे। कपाट बंद होनी की प्रक्रिया के अंतरकत आज से पंच पूजाएं शुरू हो गई। केदारनाथ उप्चुनाओं में परचार परसार के लिए राजनित एक दलों के पास और केवल चार दिन का बचा है समय और इन चार दिन में बीजेपी केदारनाथ के निर्मान कारियों के उपलब्धियों को जनिता के बीच रख रख रही है। तो वहीं कॉंग्रेस सरकार पर केदारनाथ की प्रतिश्चा को नुकसान पहुँचाने का आरोप लगा रही है। इसमें दोनों पार्टियों के बरिश्च नेताओं की तरफ से बयान बाजी की जा रही है। भाज़पा प्रधान मंतरी नरेंद्र मूदी के कारेकाल में केदारनाथ में किये जा रहे निर्मान कारियों का हवाला दे कर कॉंग्रेस पर केदारनाथ धाम के नाम पर जरता के बीच भ्रम फैलाने का आरोप लगा रही है। कॉंग्रेस ने केदारनाथ उप्चुनाव की घोषणा से पहले प्रदेश देख्ष की अगवाई में एक केदारनाथ बचाओ यात्रा भी निकाली थी। हाला कि मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी सारवजनिक मंच और कई बार मीडिया के सामने भी बयान दे चुके हैं कि कॉंग्रेस केदारनाथ धाम के नाम पर केवर भ्रहम फैलाने का काम कर रखी है और सरकार केदारनाथ में तेजी से विकास कर रखी है। कि रहते हुए और गणेश गोद्याल जी ने बिकेटी सी के चेर्मेंट रहते हुए मुंबई के बसाई में बद्रीनात मंदिर का निर्माण हुआ था कि नहीं हुआ था वो बताएं लोगों को उनको बताना चाहिए तक इसमें सच्छा ही क्या है उसमें क्या मंदिर बना थ कि अजिन खाने किन secular गूंधन साथ मुमु में प्रकादी हुआ था कि लिए और इन अन्हीं भी ख़परों के साथ जन उतराखन में फिल खाल के लिए तना ही नमसकाद झाल झाल